नागरिक्ता संशोधन कानून बनने में भारत में रहे रहे घुस पैठियों के बीच भगदर का मोहौल और उनकी कोशिश कैसे भी वापस बांगलादेश जाने की है। भारत से वापस बांगलादेश जाने वाले लोगों को रोकने के लिए उसने सीमा पर गश्ट तो बड़ा ही दी है। इसके साथ ही उसने भारत से लगने वाली सीमा पर मोबाईल और इंटरनेट की सेवा बंद कर दी है। बांगलादेश सरकार के इस फैसले से करीब एक करोड लोग प्रभावित हो सकते हैं। हसीना सरकार ने भारत में अवैद तरीके से रहने वाले अपने लाखो नागरिकों की वापसी के डर से ये फैसला किया है। बांगलादेश टेली कमिनिकेशन ओपरेटर्ज ने भारत से लगती सीमा पर करेव एक किलोमीटर के दायने में सेवा बंद कर दी है। बांगलादेश एली कमिनिकेशन रेगुलेटर कमिशन ने कमपनियों को अपने आदेश में कहा है कि देश की सुरक्षा और मौजूदा स्थिती को देखते हुए अगली सूचना तक मोबाइल नेटवर्ग सस्पेंड करने का फैसला किया गया है।